वहीं पाकिस्तान से आए एक वीडियो में तो वहां की Air Force का एक प्लेन ही आग के हवाले कर दिया गया। आरोप लगाया जा रहा है कि इसे भी imran khan के समर्थकों ने आग के हवाले कर दिया। बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी वायुसेना का यह विमान मियांवाली बेस पर खड़ा था, जिसे imran khan के समर्थकों ने आग के हवाले कर दिया। तस्वीर पेशावर से भी सामने आई। आरोप है कि वहां imran khan की पार्टी पीटीआई के कार्यकर्ताओं ने विधानसभा भवन में जमकर पत्थरबाजी की है और इसी के चलते विधानसभा भवन के जो खिड़कियों के कांच हैं वो चकनाचूर हो गए। आशंका जताई जा रही है कि इस दौरान वहां तैनात कई सुरक्षाकर्मी भी हंगामे के दौरान घायल हो चुके हैं। पेशावर में पाकिस्तान के एक रेडियो स्टेशन को imran khan के समर्थकों ने निशाना बना लिया। गुस्से में लाल प्रदर्शनकारी रेडियो स्टेशन के अंदर दाखिल हो गए। वहां आगजनी भी की गई, तोड़फोड़ भी की गई। imran khan के समर्थकों की शिकायत थी कि उस रेडियो स्टेशन में imran khan के विरोध में खबरें बताई जा रही थी। imran khan के समर्थक इस वक्त पूरी तरह बेकाबू हैं और वो सब कुछ जलाने पर तुले हुए दिखाई दिए। वहीं ब्रिटेन की सरकार ने पाकिस्तान जाने वाले अपने देश के नागरिकों के लिए एडवाइजरी भी जारी कर दी और लोगों से कहा है कि पाकिस्तान की तरफ जाने वाले सभी लोग अपनी यात्राएं रद्द कर दें, क्योंकि वहां अभी हालात ठीक नहीं है। मतलब यह कि पूरा पाकिस्तान गृह युद्ध की आग में जल रहा है और दूसरे मुल्कों को भी अब अपने नागरिकों की सुरक्षा का डर सताने लगा है। उधर imran khan की गिरफ्तारी को लेकर विदेश में भी प्रदर्शन शुरू हो चुके हैं। न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर पर imran khan के समर्थकों ने प्रदर्शन किया तो टेक्सास से भी तस्वीरें सामने आई। वहीं कनाडा के टोरंटो में भी imran khan के समर्थकों ने जमकर प्रदर्शन किया है। उधर पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री imran khan की गिरफ्तारी के बाद मचा घमासान लंदन तक पहुंच गया। आरोप है कि लंदन में पाकिस्तान के उच्चायोग के सामने imran khan के समर्थकों ने प्रदर्शन किया, जिसका एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें दिखा कि imran khan की गिरफ्तारी के विरोध में पीटीआई कार्यकर्ता लंदन में पाकिस्तान उच्चायोग के बाहर जमा हो गए और imran khan के समर्थन में नारे लगाने लगे। वहीं वहां मौजूद imran khan के समर्थकों ने शहबाज सरकार का विरोध भी किया। पाकिस्तान के हालात पर भारतीय फौज भी नजर बनाए हुए है। भारतीय फौज का बयान आया है कि लाइन ऑफ कंट्रोल और इंटरनेशनल बॉर्डर पर भी उसकी पैनी नजर बनी हुई है, क्योंकि इन हालात में पाकिस्तान की तरफ से कोई भी शरारत की जा सकती है, इसीलिए पाकिस्तान के हालात पर भारत भी नजर बनाए हुए है। उधर पाकिस्तान के बेकाबू हालात पर भारतीय सेना अलर्ट हो गई है। उसने भारत पाकिस्तान सीमा पर निगरानी को बढ़ा दिया है, क्योंकि पाकिस्तानी सरकार बवाल से अपनी जनता का ध्यान हटाने के लिए पाकिस्तान भारत सीमा पर कोई नापाक हरकत कर सकती है, जिसे देखते हुए भारतीय सेना अलर्ट मोड पर है। सूत्रों के मुताबिक भारतीय सेना पाकिस्तान के हालात और वहां की हर गतिविधियों पर पैनी नजर बनाए हुए है। नियंत्रण रेखा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बलों की ओर से कड़ी निगरानी कर दी गई है।
Global rating rating agency Moody's ने चेतावनी दी कि I am F ने अगर पाकिस्तान को लोन नहीं, I am F से पाकिस्तान को लोन पाकिस्तान को लोन नहीं मिला तो जून तक उसकी तबाही तय है। दूसरे देशों को आर्थिक संकट से उबारने वाली संस्था I am F यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने एक दिन पहले ही पाकिस्तान को बड़ा झटका दिया।
क्योंकि उसने पाकिस्तान की तरफ से शर्तों को पूरा करने वाले दावों को खारिज कर दिया। पाकिस्तान ने यह दावा किया था कि वो I am F से बेल आउट पैकेज लेने के लिए उसकी सभी शर्तों को पूरा कर रहा है, लेकिन I am F उससे सहमत नहीं हुआ और उसने पाकिस्तान की चोरी पकड़ ली, जबकि यह दावा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और उसके वित्त मंत्री इसहाक डार ने किया था। इस बीच ग्लोबल रेटिंग एजेंसी मूडीज ने चेतावनी दी कि अगर I am F ने लोन नहीं दिया तो पाकिस्तान जून तक डिफॉल्टर घोषित हो सकता है, क्योंकि उसके पास विदेशी मुद्रा भंडार खत्म होने के कगार पर है। और अगर जल्द ही पाकिस्तान